गाइस, मंगल ग्रह पर भेजे क्यूरियोसिटी रोवर की सफलता के बाद इस साल जानकारी में अमेरिका के नासा ने एक हेलीकॉप्टर रोवर को मंगल ग्रह पर भेजने की घोषणा की थी, लेकिन फ़िलहाल तो दुनिया की हालत बहुत ख़राब है। अमेरिका ये रोवर मंगल पर कब भेजेगा इसके बारे में तो कहा नहीं जा सकता, लेकिन भविष्य में अमेरिका की मंगल पर नज़र ज़रूर रहेगी। इसके पीछे वजह भी काफ़ी खास है। गाइस, इसके पहले मंगल पर भेजे गए रोवर ने कई अनोखी जानकारियाँ हासिल की थीं, जिससे मंगल ग्रह के बारे में कई अनसुलझे सवालों का जवाब मिला था, साथ ही कई नए सवाल भी खड़े हुए थे। गाइस, उस क्यूरियोसिटी रोवर ने मंगल ग्रह की हज़ारों तस्वीरें ली थीं, जो उन तस्वीरों में से कुछ तस्वीरें काफ़ी रहस्यमयी थीं। गाइस, मंगल ग्रह पर आज से करोड़ों साल पहले एक महाविनाश हुआ था, जिसके सबूत भी वैज्ञानिकों को मिले हैं। इस महाविनाश ने मंगल ग्रह का पूरा स्वरूप ही बदल दिया था और इसी महाविनाश में मंगल ग्रह पर मौजूद सभ्यता भी खत्म हो गई थी। जी हाँ, रोवर से भेजी तस्वीरों से तो ऐसा ही लगता है। इसमें से एक तस्वीर में एक ऐसी मूर्ति दिखाई दे रही है जो कि इंसान जैसी नज़र आ रही है, लेकिन ये सिर्फ अकेली ऐसी तस्वीर नहीं थी। मंगल ग्रह से आई उन रोवर इमेज में कई ऐसी तस्वीरें हैं जिन्हें नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है। ये चीज़ें बिल्कुल उन स्कल्पचर्स जैसी हैं जो हम इंसान बनाते हैं और मंगल ग्रह पर जो महाविनाश हुआ था उसके बाद इनका मिलना इस बात का सबूत है कि वहाँ एक सभ्यता मौजूद थी जिसने अपने पीछे कई अवशेष छोड़े हैं। गाइस, हालांकि इस बात को लेकर नासा ने कभी भी ठोस दावा नहीं किए थे, लेकिन इन सबूतों के आधार पर शोधकर्ताओं ने सच जान लिया है और आगे की रिसर्च करने की तैयारी कर ली है। कुछ वैज्ञानिकों ने तो उन्नीस में मंगल ग्रह से मार्स वाइकिंग मिशन से आई पहली तस्वीर के बाद से ही ये कहना शुरू कर दिया था कि वहाँ कुछ कलाकृतियाँ और अजीब संरचनाएं मौजूद हैं, लेकिन जैसे हमेशा होता है, इस थ्योरी का विरोध करने वाले भी कई लोग थे। कुछ शोधकर्ताओं ये कहने लगे कि मंगल ग्रह पर इंसान द्वारा बनाई जो चीज़ें दिख रही हैं उनकी बजाय पेरिडोलिया है, जिससे हमारा दिमाग एक जाने पहचाने पैटर्न की कल्पना करता है और इसी वजह से हम बादलों में भी आकृतियाँ देखते हैं। लेकिन इमेज रेस्टोरेशन एक्सपर्ट मानते हैं कि मंगल पर दिखाई देने वाली आकृतियाँ सिर्फ नज़रों का खेल नहीं है।
जोसेफ वाइट पिछले 25 साल से इमेज रेस्टोरेशन का काम कर रहे हैं। उनका दावा है कि मंगल ग्रह की सतह पर जो आकृतियाँ नज़र आ रही हैं, वो कोई भ्रम नहीं है। उन तस्वीरों का अभ्यास करने के बाद उन्होंने यहाँ तक कहा था कि रोवर से आई तस्वीरें काफ़ी हद तक क्लोज अप में हैं, जिसमें ये आकृतियाँ साफ़ तौर से देखी जा सकती हैं। लेकिन नासा ने इन तस्वीरों को नष्ट करने की बहुत कोशिश की और उन्होंने इन इमेज को रिसाइज किया ताकि इसके डिलेप्स ख़त्म हो जाएँ। और आप भी इन तस्वीरों को गूगल पर सर्च करते हो तो इनमें से कोई भी इमेज अच्छे रेगुलेशन में नहीं मिलती, जबकि किसी भी रोवर पर लगा कैमरा काफ़ी तस्वीरें खींच लेता है। जब जोसेफ वाइट ने उन इमेजों को फिर से रिस्टोर किया तो उनमें मौजूद आकृतियाँ और सब साफ़ तौर से दिखने लगीं, जो ये बात साबित करती थी कि मंगल ग्रह पर किसी लुप्त सभ्यता के अवशेष बिखरे पड़े हैं, ऐसे अवशेष जो हमें पृथ्वी पर नज़र नहीं आते, क्योंकि ये सब हैं। मंगल ग्रह पर दिखने वाली ये स्क्रप्चर सिर्फ़ नर्सिंग ना हो बल्कि उन्हें बनाया गया था, नासा कहता है कि। लेकिन यही नासा और कई वैज्ञानिक कुछ साल पहले तक ये मान रहे थे कि मंगल ग्रह पर पानी मौजूद नहीं था, लेकिन अब तो वहाँ पानी के सबूत मिल चुके हैं। एक बार इसी रोवर ने मंगल ग्रह पर काम करते समय बहुत रहस्यमय तस्वीर खींची, जिसमें उस रोवर पर काम करती एक इंसान जैसी आकृति का साया नज़र आ रहा था। इस तस्वीर में एक इंसान साफ़ नज़र आ रहा है, लेकिन उसने कोई हेलमेट नहीं पहना था, लेकिन उसने एक तरह का गियर ज़रूर पहन रखा था। नासा ने इस तस्वीर को भी कोई एक्सप्लेनेशन नहीं दिया, जिससे ये बात साफ़ हो गई कि मंगल ग्रह पर जो भी है, लेकिन इसके बारे में नासा कुछ तो ज़रूर छिपा रहा है। ये बात जायज़ भी है, क्योंकि वो प्लास्टिकल बंधन में बंधे हुए हैं, इसलिए वो ऐसे विषय पर खुलकर बात नहीं कर सकते हैं।